बहुतिक सुखो के दाता सुख्रग्रह अक्तूबर दोजाइचोबिस के मद्धे रासी परिवर्तन करेंगे। सुक्र ग्रह अपनी तुला राशी से निकल कर मंगल की राशी व्रिष्चिक में परवेश करेंगे। सुक्र का यह है गोचर 13 अक्टूबर की सुबह को होगा, सुक्र ग्रह एक राशी पर करीब 26 दिनों तक रहते हैं और उसके बाद राशी परिवत्तन करते हैं। सुक्र ग्रह के गोचर से जात्को को कास्मिक धन के प्राप्ति आशो अराम की वस्तुए संपत्तिि का लाब जिवन साति के साथ रिष्टे मदूर आधी होने के योग बंते हैं। शुक्रिक रह के गोचर को लेकर और क्या कहते हैं हरिद्वार के जोतिसी पंडेल सशांग शेकर सर्माज सुनिये शुक्रिक गोचर 13 अक्टूबर 2024 से व्रशिक राशी में आएगा गुरु के नक्षत्र विशाखा अखे साथ और 7 नवबर 2025 रहेगा केतु के नक्षत्र मूल के साथ बाकी बात करें किसके लिए अच्छा है तो कुम राशी के लिए यह समय अच्छा रहने वाला है और मीन राशी के लिए कर्म के शेत्र में प्रोफेशनली यह समय अच्छा रहने वाला है धनुराशी से, क्योंकि धनुराशी से लाविस्थान बार्वे घर पर शुकर का गोचर आएगा लोन से संबंदित आपको लाव मिल सकता है, नोकरी से संबंदित आप दूर जा सकते हैं नोकरी चेंज היोने के योग है, लेकिन ये लाव रहेगा आपके लिए उसका एक कारण ये भी है कि लाभेश शुक्र है आपकी कुंड़ी में जो आपके आपसे बार्वे घर पर घोचर कर रहे हैं तो नोकरी संबंदित दूर जी जाने का योग नई नोकरी मिले जो दूर मिले या विदेश जाने के योग अगर आपकी नोकली विदेश से संबंदी थाब ट्राई कर रहे हैं तो धनुराशी के लिए यह योग विदेशी कंपनी या विदेश से लाबकावी होने वाला है तो धनु राशी, मीन राशी और आपका व्रशिक राशी आपके लिए समय अच्छा रहने वाला है